हेलो दोस्तों, मैं Indresh Yadav अपने YouTube channel Indresh Yadav official में आप सभी का स्वागत करते हैं। तो हम लोगों की आठ बजे किस चीज़ की क्लास चलती थी? मैथ की, ठीक है। किस चीज़ की चलती थी? मैथ की क्लास चलती थी, ठीक। तो आज हम कहाँ तक, क्वेश्चन नंबर फाइव तक हम लोग क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दिए थे। आज चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स। आप लोगों ने होली का त्यौहार बड़ी धूमधाम से मनाया होगा। आइए अब हम अपनी पढ़ाई को भी धूमधाम से क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए आइए, पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई तथा ऊंचाई क्रम से पाँच मीटर, चार मीटर तथा तीन मीटर है, तो क्या है, चारों दीवारों का क्या करना है, क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है। लंबाई का मतलब एल, एल बराबर कितना दिया है, पाँच मीटर, ठीक। बी, बी का मतलब चौड़ाई या विड्थ जिसको बोलते हो, पाँच मीटर है। एच का मतलब क्या है, ऊंचाई, वो कितना दिया है, तीन मीटर, ठीक। और चारों दीवारों का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, two L plus B into H, चारों दीवारों का क्षेत्रफल का ये क्या होता है, फार्मूला होता है, ठीक है। तो पुट कर दीजिए वैल्यू, कितना हो जाएगा, एल बराबर कितना दिया है, दो, एल बराबर पाँच, बी बराबर कितना दिया है, तो चार दिया है, बी बराबर कितना दिया है, चार दिया, तो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, इंटू थ्री कितना, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस दूना चौवन, आंसर कितना आ जाएगा, चौवन। बहुत ईजी क्वेश्चन, फार्मूला एकदम फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। आराम से आप इसको क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, question number seven. Question number seven क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है चार अंकों की, क्या कह रहा है, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या जिसे दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात से क्या विभाजित करने पर प्रत्येक दशा में शेषफल क्या बचता है, एक बचता है। यानी कि उससे पहले जो आएगी वो संख्या क्या होगी, वह पूर्ण क्या होगी, विभाजित होगी। तो इसका हम क्या निकाल लें, अगर हम इसका एलसीएम निकाल लें, क्या निकाल लें, एलसीएम, ठीक है, दो, ठीक, तीन, चार, ठीक, पाँच, छः और सात का एलसीएम निकालिए। दो से करेंगे तो एक बार, तीन बार, दो बार, फिर पाँच सेम, ये तीन, ये सेवन, फिर किससे काटिए, फिर एक बार दो से काटिए, देखिए कितना आता है, one three one five three seven, एक बार थ्री से, एक बार फाइव से, एक बार सेवन से, कैंसिल करेंगे आ जाएगा, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, तीन पच्चे पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तीस दूना साठ, साठ में सात का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, सच्छक बयालीस, चार सौ बीस, चार सौ बीस हमारा क्या आ गया, एलसीएम आ गया इसका, ठीक है। अब इसका मल्टीप्लाई करिए, देखिए कौन आता है, इसका मल्टीप्लाई करेंगे चार सौ बीस का तीन बार करिए, देखिए कितना आएगा, तो ये आएगा क्या हो जाएगा, जीरो, तीन दूना छः, छः तीन चौका बारह, बारह सौ साठ। संख्या बारह सौ साठ क्या होगी, जो पूर्ण रूप से क्या होगी, दो तीन चार पाँच छः सात से पूर्ण रूप से क्या होगी, विभाज्य होगी। लेकिन एक आप प्रत्येक केस में क्या होना चाहिए, एक शेष बचना चाहिए। एक शेष बचने का मतलब संख्या क्या रही होगी, बारह सौ इकसठ रही होगी, तभी तो एक शेष बचेगा। तो हमारा कौन से ऑप्शन में दिया बारह सौ इकसठ, तो हमारे बी पार्ट में दिया गया है। बारह सौ इकसठ किस पार्ट में दिया गया है, तो बी पार्ट में दिया गया है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, बी। मेरे ख्याल से समझ में आप लोगों को आ गया होगा। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर एट हमारा क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर एट कर रहा है एक परीक्षा में चालीस परसेंट क्या करते हैं, चालीस परसेंट छात्र जो गणित में अनुत्तीर्ण हो जाते हैं और तीस परसेंट छात्र क्या करते हैं मैथ में। ये मैथ है, ये क्या हमारी इंग्लिश है, ठीक। तो तीस परसेंट अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण होते हैं और दस परसेंट दोनों में, तो दस परसेंट क्या हमारा बीच में रहेगा, दस परसेंट दोनों में हो रहे हैं, ठीक। और क्या कह रहा है, तीस परसेंट क्या हो रहे हैं अंग्रेजी में, तो तीस परसेंट का मतलब यहाँ बीस रहेगा तभी तो तीस होगा, ठीक। यहाँ चालीस परसेंट है तो यहाँ कितना हो जाएगा तीस, ठीक। तो बीस तीस बीस पचास साठ, साठ परसेंट क्या हो रहे हैं अनुत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण हो रहे हैं, ठीक है, अनुत्तीर्ण। तो टोटल होते कितने हैं, सौ परसेंट में से माइनस कर दीजिए साठ परसेंट, आएगा कितना चालीस परसेंट। चालीस परसेंट हमारे क्या हुए उत्तीर्ण, चालीस परसेंट क्या हुए उत्तीर्ण, ठीक है, चालीस परसेंट क्या हुए उत्तीर्ण हुए। बी पार्ट बहुत ईजी क्वेश्चन था, ठीक है। चलिए यही चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, यदि प्याज की कीमत दस परसेंट कम कर दी जाए, ठीक, क्या कर रहा है, प्याज की कीमत दस परसेंट कम कर दी जाए तो गृहिणी द्वारा उपभोग को कितना प्रतिशत अधिक किया जाएगा। मतलब कोई चीज क्या थी सौ थी, कीमत क्या थी सौ थी, ठीक ठीक, तो कर कितना गया दस परसेंट माइनस कर दिया गया, कम कर दिया गया, कितना हो गया नब्बे प्रतिशत। तो कर उपभोग कितना किया जाएगा, तो नब्बे किया जाएगा, कितने पर किया जाएगा, कितने पर, तो दस परसेंट हमारा व्यय कम हो जाएगा, ठीक, कितने पर होगा नब्बे पर बटे में सौ, ठीक, कितना आ जाएगा कैंसिल करने पे, कैंसिल हो जाएगा इलेवन सही वन बटा नाइन परसेंट आ जाएगा आंसर, ठीक। B C part is the right answer. आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा होगा, प्रतिशत अधिक किया जाए ताकि इस मद पर कोई ना कोई दस परसेंट अधिक किया जाए, नब्बे हो गया तो नब्बे से क्या किया जाए, दोबारा जाएंगे इस पे तो क्या होगा प्लस दस परसेंट अधिक किया जाए, नब्बे पे क्या किया दस परसेंट और सौ पे क्या किया है दस परसेंट कम किया है, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा, क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक, ये क्या कह रहा है, यदि यम एक संख्या है तो यम स्क्वायर माइनस वन का गुणनफल क्या होगा। ठीक है, यम स्क्वायर माइनस वन को क्या लिख सकते हैं, कोई बताएगा? तो इसको हम यम प्लस वन एक कोष्टक में लिख सकते हैं, एक कोष्टक में क्या लिख सकते हैं, यम माइनस वन, ठीक, यम माइनस वन, ठीक, वो भी क्रमिक संख्या होनी चाहिए। ठीक, क्रमिक का मतलब अगर हम एक ले लेते हैं और क्या ले लेते हैं, एक एक विषम संख्या और दो तीन, हम भी दोनों विषम विषम ले रहे हैं, देखिए क्या आता है। ठीक है, तो उसका गुणनफल क्या आएगा, देखिए पुट करिए इस इक्वेशन में, तो क्या हो जाएगा, वन और थ्री जब इसमें पुट करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री, पहले वन लेंगे तो कितना आएगा, टू, ठीक, इंटू फिर वन लेंगे इसमें तो जीरो आ जाएगा, ये तो वन को तो हम ले नहीं सकते, ठीक ठीक, नॉट सेटिस्फाई करेगा, तो थ्री को लेते हैं तो थ्री कितना आएगा, फोर आया, यहाँ पे जब थ्री को रखेंगे तो कितना आएगा, टू, ये कितना हमारा आएगा, एट, क्या आ गया, एट आ गया। तो दो क्रमिक संख्याएं, तो दो क्रमिक संख्याएं का क्या होगा, विषम संख्याओं का या पूर्ण वर्ग संख्याओं का या किसका, बताइए। तो पहला क्या था, अब आप क्या लीजिए, टू लीजिए, क्या लीजिए, टू, एक बार क्या लीजिए, वन ले लीजिए, टू ले लीजिए, टू लीजिए, देखिए कितना आता है, तो फोर, फोर माइनस वन कितना आ जाएगा, इंटू, सॉरी एक मिनट हम इसको फिर से लगा, यम बराबर टू ले लीजिए, ठीक है, तो क्या आ जाएगा, फोर माइनस वन आएगा, कितना आ जाएगा, थ्री, क्या आएगा, विषम आएगा, लेकिन इसको हम लिख क्या सकते हैं, m plus one m minus one. अब इस इक्वेशन में पुट करिए वैल्यू, देखिए फोर थ्री, थ्री को पुट करेंगे कितना आ जाएगा, फोर, एक फोर आया, दूसरा क्या आएगा, थ्री माइनस टू, तो दोनों क्या आ रहा है, विषम आ रहा है, टू के पुट करने पे क्या आएगा, सॉरी एम माइनस वन और एम प्लस वन, ठीक है। अब पुट करिए इसमें जो है कितना आएगा, एम के जगह पे एम बराबर थ्री, एम बराबर क्या पुट करेंगे, थ्री, तो कितना आएगा, एम बराबर टू पुट करेंगे, ठीक है, तो कितना थ्री आ जाएगा, इंटू दोनों क्या है, क्रमिक संख्या होनी चाहिए, क्या इसने लिखा है, क्या होनी चाहिए, क्रमिक, तो दो क्या आ जाएगा, यहाँ क्या आएगा बताइए, एक माइनस था, क्या आएगा, जब दो में से दो घटाएंगे तो एक आएगा, दो में से एक घटाएंगे दो, और कितना आ जाएगा, तीन आएगा, दोनों क्रमिक है कि नहीं, दोनों क्रमिक विषम संख्या, एक और कितना है, तीन है, ठीक। चलिए आइए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number eleven. Question number eleven क्या कह रहा है, यदि कोई खुदरा विक्रेता एक शर्ट को 2350 में बेचता है, ठीक है, मान लीजिए एसपी उसका था, एस पी वन और एस पी टू, दो एस पी हैं इसमें, हमारा क्या है, सी पी है, ठीक, दस परसेंट हानि पर बेचता है, मतलब सौ की वस्तु को क्या करता है, दस परसेंट की हानि का मतलब कितने पर, छः परसेंट की हानि पे, क्या हो जाएगा छः परसेंट की हानि का मतलब चौरानवे परसेंट पे, ठीक। और क्या करता है फिर उससे लाभ लेने के लिए क्या करता है, एक सौ छः का बेचता है, एक सौ छः का, तो चौरानवे परसेंट बराबर किसके, चौरानवे परसेंट बराबर तेईस सौ पचास के, ठीक है। तो एक सौ छः परसेंट बराबर तेईस सौ पचास बटे में चौरानवे इंटू एक सौ छः कितना आ जाएगा, कैंसिल करेंगे, दो से कैंसिल करिए, सब कट पीट के कितना आएगा बताइए जल्दी, सब कट पीट के कितना आएगा जल्दी बताइए, मैं देख रहा हूँ कितना आएगा। ठीक है, जल्दी से कैलकुलेट करके बताइए। आंसर आ जाएगा हमारा कितना, छब्बीस सौ पचास। कैलकुलेट करेंगे तो क्या आ जाएगा, छब्बीस सौ पचास। D part is the right answer. ठीक, आप लोग कैलकुलेट करेंगे होमवर्क में है, समझिए, छब्बीस सौ पचास इज द राइट आंसर. चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व बताइए। एक मोबाइल दो मोबाइल विक्रेता द्वारा क्या की जाती है, पच्चीस परसेंट के कुल लाभ पर क्या किया जाता है, बेचा गया। यदि पहले विक्रेता ने किसे क्या किया, पच्चीस परसेंट के लाभ पर क्या किया, बेचा हो, तो दूसरे विक्रेता ने कितने प्रतिशत लाभ पर क्या किया, दूसरे ने इसे कितने प्रतिशत लाभ पर क्या किया, खरीदा होगा। ठीक, तो पहले ये इसका मान लेते हैं सौ था, क्या था, ठीक, तो क्या हो जाएगा बताइए, यदि पहले विक्रेता ने क्या किया, फर्स्ट वाला, तो सौ कितने पे, एक सौ पच्चीस पे, पच्चीस परसेंट लाभ पर बेच रहा है, इतना आ जाएगा। ठीक, इंटू हंड्रेड प्लस दूसरे वाले का पता करना है तो दूसरे वाले का पता कर लीजिए कितना आएगा, मान लीजिए ए है इंटू हंड्रेड इक्वल टू, अब क्या आएगा, टोटल का परसेंटेज कितना आएगा, सौ इंटू एक सौ पैंतालीस बटे में हंड्रेड। ये कैलकुलेट कर लीजिए, आंसर आ जाएगा आपका। सौ से सौ खत्म, कितना आ जाएगा, एक सौ पैंतालीस में से एक सौ पच्चीस घटाएंगे कितना आएगा, जीरो दो जीरो, अर्थात बीस प्रतिशत। कितना।